नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। टेक्निकल डेफिनेशन में ना जाते हुए आप मुझे federalism का सिंपल मतलब बता दीजिए कि federalism का मतलब क्या होता है। federalism देखो एक ऐसी गवर्नमेंट होती है जिसमें गवर्नमेंट के विभिन्न यूनिट्स के बीच पावर डिवाइडेड होती है, या फिर और ज़्यादा आसान शब्दों में बोलें, federalism is sharing of power between विभिन्न यूनिट्स ऑफ गवर्नमेंट। federalism का देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, principle of subsidiarity. Principle of subsidiarity ये बोलता है अगर देखो कोई काम टीयर थ्री लेवल के द्वारा किया जा सकता है, यानी अगर कोई काम पंचायती राज बॉडीज के द्वारा किया जा सकता है आसानी से, तो स्टेट गवर्नमेंट उस काम को ना करे। उसी प्रकार से प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी ये बोलता है अगर कोई काम स्टेट लेवल पे किया जा सकता है तो वो काम सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ना किया जाए, क्योंकि देखो जमीन पर जो बॉडीज होती हैं, यानी जो लोकल बॉडीज होती हैं, उनको बेहतर पता होता है ग्राउंड रियलिटीज का, और वो इंप्लीमेंटेशन भी अच्छे से कर सकती हैं। तो देखो काफ़ी बार जो हमारा सेवन्थ शेड्यूल है, सेवन्थ शेड्यूल में आपको पता है पावर डिवाइडेड है सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच और स्टेट गवर्नमेंट के बीच। तीन लिस्ट हैं सेवन्थ शेड्यूल में, एक यूनियन लिस्ट, एक स्टेट लिस्ट और एक कॉन्करेंट लिस्ट। तो अगर देखो कोई सब्जेक्ट मूव किया जाता है स्टेट लिस्ट से कॉन्करेंट लिस्ट में या फिर यूनियन लिस्ट में, तो हम बोलते हैं ये चीज़ federalism के अगेंस्ट है, क्योंकि देखो उस सब्जेक्ट पर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा काम किया जा सकता था, लेकिन अब सेंट्रल गवर्नमेंट की ज्यूरिडिक्शन भी आ जाएगी उस सब्जेक्ट पर, तो ये federalism के अगेंस्ट है। और काफ़ी बार अगर ऐसा होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी पावर को छोड़ देती है और स्टेट गवर्नमेंट को पावर दे दी जाती है, तो ये बोला जाता है ये एक अच्छे federalism का एग्जाम्पल है। देखो समय के अनुसार federalism के कंसेप्ट में भी काफ़ी बदलाव आया है। आज के समय में कोऑपरेटिव federalism की बात होने लगी है, मतलब स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट पर डिपेंडेंट हो अपने चीज़ों को इंप्लीमेंट करने के लिए, और सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट पर डिपेंडेंट हो अपने सब्जेक्ट्स को इंप्लीमेंट करने के लिए। दोनों साथ साथ सहयोग के साथ चलें और गवर्नमेंट का जो ओवरऑल एजेंडा है डेवलपमेंट, वेलफेयर ऑफ पीपल, उसे पूरा करें। यह है कोऑपरेटिव federalism. ग्लोबलाइजेशन के समय में देखो एक नई चीज जो निकल के आई है वो ये निकल के आई है कॉम्पिटिटिव federalism, यानी विभिन्न स्टेट्स के बीच आपस में कंपटीशन, या फिर आप कह सकते हो स्टेट और सेंटर के बीच में भी आपस में कंपटीशन, ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हासिल करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करने के लिए टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में या फिर दूसरे क्षेत्रों में, ये है कॉम्पिटिटिव federalism.
देखो कॉम्पिटिटिव federalism, कोऑपरेटिव federalism ये तो ठीक है, लेकिन हमारे देश में पिछले कुछ समय में काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं जो federalism के अगेंस्ट जाती हैं। सबसे पहले तो देखो हमारे संविधान निर्माताओं ने किस आधार पर विभिन्न सब्जेक्ट्स को संविधान के सेवन्थ शेड्यूल में अलग-अलग लिस्ट में डाला है, ये देखो क्लियर नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो स्टेट लिस्ट में आने चाहिए वो सेंटर की लिस्ट में हैं, और काफ़ी सारे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो सेंटर की लिस्ट में आते हैं लेकिन स्टेट की लिस्ट में आने चाहिए। और देखो अभी जो सब्जेक्ट्स विभिन्न लिस्ट में आते हैं उनको भी आप कह सकते हो इन लेटर्स फॉलो नहीं किया जाता है। जैसे हेल्थ जो है वो वैसे स्टेट लिस्ट में आता है, लेकिन आपको भी पता है किस प्रकार से सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा पॉलिसी बनाई जाती है या फिर स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं हेल्थ सब्जेक्ट पर। हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा आयुष्मान भारत स्कीम लॉन्च की गई थी, जबकि हेल्थ जो है वो स्टेट लिस्ट में आता है। कहने का मतलब ये है, पहला तो ये साफ नहीं है कि किस आधार पर किस सब्जेक्ट को किस लिस्ट में डाला गया। दूसरा, चलो आपने डाल दिया, उसे भी आप रिलीजियसली फॉलो नहीं कर रहे हो, इसलिए कंफ्लिक्ट पैदा होता है बार बार सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच और स्टेट गवर्नमेंट्स के बीच। नेक्स्ट है कंफ्लिक्ट बिटवीन एजेंसीज। देखो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसीज के बीच काफी बार कोहेशन नहीं देखने को मिलता, कोऑपरेशन नहीं देखने को मिलता, टकराव देखने को मिलता है। जैसे वेस्ट बंगाल पुलिस और सीबीआई के बीच टकराव देखने को मिला था कब? कुछ समय पहले, जब वेस्ट बंगाल के एक आईपीएस ऑफिसर से पूछताछ करने के लिए सीबीआई गई थी। ये सिर्फ वेस्ट बंगाल की बात नहीं है, और भी स्टेट्स में ऐसा टकराव देखने को मिलता रहता है। नेक्स्ट है interference in institutions. State governments की एक शिकायत ये रहती है, सुप्रीम कोर्ट, आरबीआई, सीबीआई, ये जो एजेंसीज हैं, ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं, इंडिपेंडेंट रूप से काम नहीं कर पाते। सेंट्रल गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस रहती है इन इंस्टीट्यूशंस की वर्किंग में। इस वजह से ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो स्टेट गवर्नमेंट्स का जो हित है उसे सुरक्षित नहीं कर पाते। स्टेट्स के इंटरेस्ट पर ये जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो कॉम्प्रोमाइज कर जाते हैं। इसके बाद देखो कुछ स्टेट्स को स्पेशल स्टेटस मिला हुआ है, उसको लेके भी टकराव बना रहता है स्टेट और सेंटर के बीच। इवन दिल्ली और पुडुचेरी, यहाँ ये वैसे यूटीज हैं लेकिन यहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली है, तो किस प्रकार से गवर्नेंस होगी इसको लेके भी बार बार टकराव उत्पन्न होता रहता है। नेक्स्ट है मिसयूज ऑफ इमरजेंसी प्रोविजंस। देखो इमरजेंसी प्रोविजंस का काफ़ी बार मिसयूज किया जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा प्रेसिडेंट रूल लगा दिया जाता है।
1975 में इमरजेंसी भी लगाई गई थी, तो इससे जो पावर्स का सेंट्रलाइजेशन है वो और ज़्यादा बढ़ता है। इवन देखो सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद काफ़ी सारी पावर्स अभी पंचायती राज बॉडीज़ के पास भी आ गई हैं। तो स्टेट गवर्नमेंट्स का ये कहना है हमारे पास पावर्स की और फंड्स की पहले से कमी है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा हमें प्रेशराइज किया जाता है कि हम पंचायती राज बॉडीज़ को और ज़्यादा फंड प्रोवाइड करें और ज़्यादा पावर्स दें। तो देखो अगर ऐसा चलता रहा तो स्टेट गवर्नमेंट्स के पास तो पावर ही नहीं बचेगी। तो लास्ट में देखो ये बोला जाता है हर एक कंट्री को federalism का एक बेहतर मॉडल अडोप्ट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जैसे देखो इंडिया जैसा कंट्री जो बहुत ज़्यादा डाइवर्स है, वहाँ पे अगर federalism का अच्छा मॉडल नहीं फॉलो किया जाता है तो विभिन्न प्रोविंसेस के बीच कंफ्लिक्ट पैदा हो सकता है। कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पे सिसेशनिस्ट टेंडेंसीज जो हैं वो भी इमर्ज हो सकती हैं, मतलब मांग उठ सकती हैं कि हम इंडिया से अलग हों, एथनिक टेंशन्स भी पैदा हो सकती हैं। तो आवश्यकता ये है कि इंडिया अपने federalism के मॉडल को बेहतर बनाए और सेंट्रल गवर्नमेंट कोई ऐसा काम ना करे जो स्टेट गवर्नमेंट्स के हित के अगेंस्ट हो, जैसे प्रेसिडेंट रूल का मिसयूज ना किया जाए, कॉन्करेंट लिस्ट में या फिर स्टेट लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स हैं उन पर अगर कोई कानून बनता है तो पहले स्टेट गवर्नमेंट से कंसल्ट किया जाए, स्टेट गवर्नमेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी दी जाए और प्रिंसिपल, प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी जो है, जो हमने शुरुआत में डिस्कस किया था, जो काम लोकल लेवल पे किया जा सकता है उसे बड़े लेवल पे ना किया जाए, इस प्रिंसिपल को भी सेंट्रल गवर्नमेंट को फॉलो करने की आवश्यकता है। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया federalism से संबंधित।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.